Hello and welcome to Unacademy. Unacademy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले दो मिनट की बहुत महत्वपूर्ण बात जो आपके भविष्य को उज्जवल बनाने में बहुत सहायक होगी, वो है unacademy. अब आप हमको let's crack UP exam पर लाइव देख सकेंगे यूट्यूब पर और unacademy ऐप पर भी। देख लेते हैं क्या है। मैं हूं शुभांशु, 11 ईयर के टीचिंग एक्सपीरियंस के साथ। बहुत सारे बच्चे हमको जानते होंगे। लखनऊ, इलाहाबाद, बनारस, कानपुर, आजमगढ़, गोरखपुर, देवरिया, झारखंड में गिरिडीह, रांची, कोलकाता, बहुत सारे ऐसे शहर हैं उत्तर भारत के जहां पर हमने अपनी सेवाएं दी हैं और बहुत सारे बच्चे हमको बहुत अच्छे से जानते भी हैं। तो ये नॉर्मल बात है। तो unacademy platform के बारे में जल्दी से जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो सबसे पहला काम है कि unacademy पर सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। आपको कोई भी किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी हो, UPPCS, MPPSC, UKPSC, IIT, JEE, कुछ भी तैयारी करनी हो, कोई भी तैयारी, एक ही है सोल्यूशन। बहुत सारी प्रॉब्लम, एक सोल्यूशन, वो भी unacademy आपके पास। तो आपके पास इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको मिल जाएंगे unacademy पर। यदि पहले आप सोचते थे कि उस शहर में वो सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, हम भी इलाहाबाद जाएंगे, दिल्ली जाएंगे, लखनऊ जाएंगे, कुछ ऐसे शहर में जाएंगे जहाँ का बहुत फेमस कोई टीचर हो, तो अब आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। वो सारे टॉप एजुकेटर आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे unacademy पर। तो अब आप घर बैठे आराम से तैयारी कीजिए अपने फेवरेट एजुकेटर के साथ। तो आपको सारे एजुकेटर एक ही साथ मिल जाएंगे और जो भी बैच आएगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। उसके लिए आपको unacademy का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। प्ले स्टोर पर जाएंगे, वहाँ पर unacademy का आप इस प्रकार से लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेंगे। आपको यहाँ पर अपने आप को रजिस्टर कर लेंगे। इसके बाद जब भी आप कोई कोर्स लेते हैं, जब भी आप कोई सब्सक्रिप्शन लेते हैं, जैसे पॉलिटी का अगर आपको हिस्ट्री पढ़नी है, ज्योग्राफी पढ़नी है, फिर कोई पूरा कोर्स पढ़ना है तो आप पूरा कोर्स परचेज कर सकते हैं। यदि आपको इंडिविजुअली कोई सब्जेक्ट में दिक्कत आती है तो आप इंडिविजुअली भी वो सब्जेक्ट अपने टॉप एजुकेटर से जिसको आप पसंद करते हैं उससे परचेज कर सकते हैं। ठीक है। और यहाँ पर आपको फ्री मॉक टेस्ट मिलता है। जैसे मैं यूपी पीसीएस देख रहा हूँ, यूपी ट्रिपल एस सी, यूपी के एग्जाम देख रहा हूँ, तो यहाँ पर आपको weekly mock test, free mock test आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, जिससे आपको जो पढ़ाया गया है आप सही निर्देश में पढ़ रहे हैं ये आपको जानने को मिलेगा मॉक टेस्ट के थ्रू कि आप कितनी प्रोग्रेस आपके अंदर हुई है। चलिए, तो सारी बातें आपने जान ली होंगी, तो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। उसके पहले एक और नई बात कि यदि आप कोई बैच को लेते हैं, जैसे एक महीने के लिए लेते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कहते हैं नहीं सर पता नहीं कैसे पढ़ाते हैं कैसे नहीं पढ़ाते हैं, तो आप एक महीने किसी बैच को लेकर आप अच्छे से चेक कर सकते हैं। जब आप संतुष्ट हो जाए, सेटिस्फाई हो जाए, तो आप हमारे अगले सब्सक्रिप्शन को बढ़ा सकते हैं। बारह मंथ का ले सकते हैं, चौबीस मंथ का, छः मंथ का, तीन मंथ का, एक मंथ का। लेकिन अगर आप हमारे थ्रू एडमिशन लेते हैं, तो आप हमारा ये कोड लगाएंगे S A C H A N Sachan, उसमें आपको 10% का क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। जितनी भी फीस होगी, जैसे सात हज़ार रुपये फीस है तो वो तिरसठ हज़ार रुपये हो जाएगी, यानी सिक्सटी थ्री थाउजेंड, है ना। और जो इक्यानवे हज़ार है, नाइन्टी वन थाउजेंड, वो हो जाएगी एट्टी वन हंड्रेड एंड नाइन्टी, ठीक है। तो आपको दस परसेंट का बेनिफिट मिल जाएगा। ये एक ही कोर्स पे नहीं कि अगर आपने मेरा कोर्स लिया है तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। आप ये कोड लगाकर कोई भी बैच, कोई भी बैच ले सकते हैं, कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं, उसमें सभी में आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो फटाफट सोच कर रहे हैं, unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए और अवेल द अपॉर्चुनिटी. चलिए इन सब के बाद आते हैं टॉपिक पर। तो टॉपिक हम लोग आज क्या है, आज बहुत बेहतरीन सा टॉपिक आपके पास, बुद्धिज्म यानी कि बौद्ध धर्म। तो आपने देखा होगा वैदिक एज, वैदिक एज के बाद जैनिज्म एंड बुद्धिज्म, ये तीन टॉपिक जो है रिलीजन से हैं। एथिक्स, मोरालिटी, यहीं पर आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। जीएस पेपर है ना के जो फोर क्वेश्चन है, जीएस पेपर फोर जो है आपका एथिक्स है, मोरालिटी है, और जीएस पेपर वन हो गया जिसमें आपकी हिस्ट्री वगैरह आएगी, तो यहीं से आपका कवर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम आपको वनडे लेवल से लेकर वनडे लेवल से लेकर मेंस तक की तैयारी करने की strategy बताएंगे जो आपके लिए कारगर सिद्ध होगी। स्टार्ट करते हैं बिना कोई रोक टोक के, बिना कोई समय बर्बाद करे हुए। मैं आपको आज बुद्धिज्म के बारे में कुछ टॉपिक बताऊंगा, कुछ चीज़ें आपकी जो कहीं से आपने सुनी होंगी, मनगढ़ंत कहानियाँ, उन सब के डाउट को आज दूर किया जाएगा। जब भी मैं कोई टॉपिक पढ़ाता हूँ, उस टॉपिक को पढ़ाने के बाद मैं कुछ एमसीक्यूज़ जो पिछले प्रीवियस ईयर के पेपर में आए थे, है ना, हाई लेवल से लेकर लो लेवल तक, उसको भी मैं करा लेता हूँ। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, लेकिन ये क्वेश्चन आप तभी कर पाएंगे जब मैं आपको पूरा टॉपिक पढ़ा दूंगा। तो ये फाइव क्वेश्चन अभी मैं आपको जब पढ़ाऊंगा, इसके बाद आपका आंसर खुद ही आना चाहिए। जब भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। आप हमसे लाइव इंटरेक्ट हो रहे हैं तो आपकी समस्या का समाधान जरूर किया जाएगा। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने कोर्स ले लिया है, आपको लाइव सेशन का मतलब क्या है। यदि आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं और अगर आप आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो लाइव सेशन का कोई मतलब नहीं ना। लाइव सेशन के लिए ही तो हम लोग इतना पैसा देने के बाद दूर दूर शहरों में जाते हैं, तो आपको कुछ ऐसा फील ना होने दें, इसलिए आपको एक क्वेरी हो तो क्वेश्चन पुटअप करें और इसके बाद मैं आपका आंसर दूंगा उसी टॉपिक से जो टॉपिक चल रहा होगा, ठीक है। यदि इस क्लास खत्म होने वाली है, इसके बाद अगर कोई डाउट आपको रह जाता है तो लास्ट में टॉपिक खत्म होने के बाद आप हमसे दो मिनट के लिए चर्चा भी कर सकते हैं और मैं आपके भविष्य को उज्जवल बनाने में जरूर कारगर सिद्ध होऊंगा। तो आज का टॉपिक हम लोग का है बुद्धिज्म। आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है बौद्ध धर्म। आराम से समझिएगा, बहुत मजा आने वाला है। सबसे पहले आपने अगर हिंदी पढ़ी होगी तो आपको पता है जो भी शब्द बने हैं वो किसी न किसी धातु से बने हैं। जैसे Veda word we got from vid, Jain word we got from Jin, ऐसे बौद्ध word we got from Bodh, यानी कि जो बौद्ध शब्द है वो बोध से आया है और बोध का मतलब होता है ज्ञान। समझिएगा, अच्छे समझिएगा, बहुत मजा आने वाला है।
तो जो बौद्ध शब्द है वो बोध से आया है और बोध का मतलब होता है ज्ञान। कभी कभी है ना, अगर हम लोग UP triple S C lower pieces का पेपर देखें तो बोध शब्द का मतलब ज्ञान वहां पर नहीं दिया था, वहां पर दिया था जागृत। क्या दिया था? जागृत। तो जागृत और ज्ञान दोनों शब्द आपका हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बौद्ध धर्म का संस्थापक किसे मानते हैं? तो एक्चुअली में जब आप मेंस की तैयारी कर रहे होंगे, सिविल की तैयारी कर रहे होंगे, तब आपको बताया जाएगा कि बौद्ध धर्म का संस्थापक नहीं था कोई, जैन धर्म का संस्थापक नहीं था। मतलब संस्थापक नहीं होता है कि बौद्ध धर्म की स्थापना किसी एक पर्टिकुलर इंसान ने की हो, कि गौतम बुद्ध ने शुरू से ही सोच लिया हो कि मुझको एक नया धर्म बनाना है, ऐसा कुछ नहीं था। ठीक है, वो आगे आपको बताया जाएगा कि ऐसी क्या कंडीशन हुई जो आपने ऐसा किया। ठीक है, तो संस्थापक, तो संस्थापक कौन माना जाता है? गौतम बुद्ध को माना जाता है। बौद्ध धर्म का संस्थापक किसको मानते हैं भैया? तो आपका आंसर आएगा गौतम बुद्ध को मानते हैं। अब बुद्ध जो शब्द है, ये जो बुद्ध शब्द है ये किससे आया है? बोध से आया है। याद रखिएगा, ये जो बुद्ध शब्द है ये किससे आया है? तो ये जो बुद्ध शब्द है ये आया है आपका बोध से। क्लियर है? अब ये गौतम शब्द कहाँ से आया है? अब आपके मन में आ रहा होगा सर ये गौतम शब्द कहाँ से आया है, तो चर्चा कर लेते हैं जल्दी से। ठीक है, तो गौतम बुद्ध का जन्म, अभी मैं आपको पूरी कहानी सुनाऊंगा, अभी मैं आपको पूरी कहानी सुनाऊंगा, लेकिन इसके पहले थोड़ी सी बात, समरी की बात है ना। तो गौतम बुद्ध का जन्म होता है पाँच सौ तिरसठ बीसी लुम्बिनी में। लुम्बिनी पड़ता है नेपाल के तराई क्षेत्र में। नेपाल के तराई क्षेत्र में, तराई वो क्षेत्र होता है जहां पर बारिश की संभावनाएं ज्यादा रहती हैं, है ना। एक होता है भाबर क्षेत्र और एक होता है तराई क्षेत्र। जहाँ पे बड़े बड़े कंकड़ पत्थर पाए जाते हैं वो होता है भाबर क्षेत्र, जैसे बुंदेलखंड वाला एरिया हो गया, और तराई क्षेत्र जैसे गोरखपुर वाला एरिया हो गया, ठीक है ना। तो नेपाल के तराई क्षेत्र में हुआ था। जब ये पैदा हुए थे तो सातवें दिन ही इनकी माता की मृत्यु हो गई थी। मम्मी ने दो इच्छाएं रखी थी। शुद्धोधन से अपने पति से कहा था मेरी बहन प्रजापति गौतमी को बुला दो और दूसरा मेरे बच्चे का नामकरण करवा दो। तो नामकरण करने के लिए एक असित नाम का ब्राह्मण आया था। याद रखिएगा, नामकरण करने के लिए एक असित नाम का ब्राह्मण आया था और उस असित नाम के ब्राह्मण ने उस बच्चे का नामकरण किया था। क्या? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ का अर्थ होता है जिसकी इच्छाएं पूरी हो चुकी हों, यानी कि जिसकी आकांक्षाएं पूरी हो चुकी हों। याद रखिएगा, जिसकी आकांक्षाएं पूरी हो चुकी हों उसको हम लोग कहते हैं सिद्धार्थ। पूरी हो चुकी हो। आगे बढ़ते हैं, तो माता का नाम क्या बताया हमने आपको? महामाया। माता का नाम है महामाया। महामाया की दो इच्छा थी कि एक मेरी बहन यानी कि गौतम बुद्ध की यानी कि सिद्धार्थ की मौसी को बुला दो और दूसरा मेरे बच्चे का नाम सुनवा दो। तो नाम तो सुन लिया, तो मौसी का नाम क्या है? प्रजापति गौतमी। मौसी का नाम क्या है? प्रजापति गौतमी। आगे चलकर जब महामाया की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद जो पिता होते हैं सिद्धार्थ के, उनका नाम होता है शुद्धोधन। आराम समझिएगा, बहुत मजा आने वाला है।
पिता का नाम क्या है? शुद्धोधन। तो शुद्धोधन महामाया की मृत्यु के बाद किससे विवाह कर लेते हैं? तो विवाह कर लेते हैं प्रजापति गौतमी से। नहीं, प्रजापति गौतमी जो सिद्धार्थ की क्या बन जाती है? जामाता बन जाती है, यानी कि मौसी तो होती ही होती है, साथ ही साथ ये सौतेली माँ भी बन जाती है। फिर प्रजापति गौतमी से एक पुत्री का जन्म होता है, उस पुत्री का नाम होता है नंदा। ठीक है ना, नहीं दिख रहा है कोई बात नहीं। उस पुत्री का नाम क्या होता है भैया? उस पुत्री का नाम होता है नंदा। आराम समझिएगा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो प्रजापति गौतमी से एक पुत्री का जन्म होता है और उस पुत्री का नाम क्या होता है बेटा? पुत्री का नाम है नंदा। आप ही समझिएगा, यानी गौतम बुद्ध की बहन का नाम क्या है? तो गौतम बुद्ध की बहन का नाम है नंदा। आगे बढ़ते हैं। तो अब आपसे मैं पूछूं, ये गौतम शब्द कहाँ से आया? ये गौतम शब्द कहाँ से आया? तो अधिकतर विद्वान, हमारे बहुत सारे साथी भी हैं, है ना, जिनको नहीं पता होता है सही से, तो वो क्या बताते हैं, देखिए अच्छी किताब पढ़ेंगे अच्छी नॉलेज मिलेगी। यदि पत्रिकाएं छोटी छोटी जो रेल के किनारे मिलती हैं वो सब पढ़ेंगे तो नॉलेज आपकी ख़राब हो सकती है, है ना। यदि आप एंशिएंट हिस्ट्री के लिए मॉडर्न एम्पायर के लिए रोमिला थापर पढ़ रहे हैं, केसी श्रीवास्तव पढ़ रहे हैं, बी डी महाजन पढ़ रहे हैं, एस के पांडे पढ़ रहे हैं, अगर जेन्युइन किताब पढ़ रहे हैं, है ना, तो आप कहीं ना कहीं सीढ़ी अच्छी चढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो सीढ़ी आप चढ़ते हैं तो आप स्टेबिलिटी रहती है ऐसे करके, लेकिन आप रस्सी पकड़कर अगर आप कूदना चाहते हैं तो गिरने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। तो समझते हैं गौत कि गौतमी शब्द कहाँ से आया, गौतम शब्द कहाँ से आया। तो बहुत सारे विद्वान बताते हैं कि सर ये जो मौसी थी प्रजापति गौतमी, इन्हीं के नाम पर तो गौतम लिया गया है। क्या एक्चुअली में ऐसा है? गौतम बुद्ध में बुद्ध शब्द जो है वो बोध से लिया गया है। जब ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी तभी इनका नाम गौतम बुद्ध पड़ा था, शाक्य मुनि पड़ा था। अरे हाँ कि ना, शाक्य मुनि हो गया, गौतम बुद्ध हो गया, ठीक है। और अब इनके बहुत सारे नाम आपको बताने हैं, बोधिसत्व, अमिताभ, अवलोकितेश्वर, पद्मपाणि, मैत्रेय, बहुत सारे नाम है गौतम बुद्ध के, वो आपको आगे बताए जाएंगे। अभी जब आर्ट एंड कल्चर पे बात हो रही होगी तब इस पर बताया जाएगा। तो प्रजापति गौतमी से गौतम शब्द नहीं आया है बेटा। जब गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो जाए तो ज्ञान की प्राप्ति के बाद कोई व्यक्ति अपने वास्तविक नाम से नहीं जाना जाता, कोई व्यक्ति अपने वास्तविक नाम से नहीं जाना जाता है। यदि मैं गौतम बुद्ध की, यदि मैं गौतम बुद्ध के कुल की बात करूं तो इनका कुल है शाक्य। यदि मैं गण की बात करूं तो इनका गण है जांत्रिक। यदि मैं जाति की बात करूं तो जाति है क्षत्रिय। और यदि मैं इनके गोत्र की बात करूं तो इनका गोत्र है गौतम। तो अच्छा, अब आपको समझ में आया, ओके, यानी कि ज्ञान प्राप्ति के बाद व्यक्ति हमेशा अपने गोत्र के नाम से जाना जाता है, चाहे कोई ऋषि मुनि हो और चाहे कोई महान व्यक्ति हो। क्लियर है? तो गौतम बुद्ध के गोत्र था, सिद्धार्थ का गोत्र था गौतम, तो वो उनका नाम हो गया ज्ञान प्राप्ति के बाद गौतम बुद्ध, ना कि उनकी मौसी से लिया गया है। इतनी बात समझ में आ गई? तो आज आपका ये डाउट दूर हो गया।
क्लियर है? यदि ये डाउट दूर हो गया हो तो फटाफट सर बोल दो कि सर सब कुछ समझ में आ गया। ये नॉर्मल सी बात है, बाकी जब मैं गौतम बुद्ध का जीवन परिचय पढ़ाऊंगा तो आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाले हैं। क्लियर है? अच्छा, आगे बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? उनका नाम था आलार कलाम। समझिएगा, गौतम बुद्ध के पहले गुरु कौन थे? नाम था आलार कलाम। ये जो आलार कलाम थे ये सांख्य दर्शन को मानते थे। किस दर्शन को मानते थे भैया? तो आपका आंसर आएगा सांख्य दर्शन को मानते थे। और जो दर्शन है ये हमारे वैदिक एज में आता है, यानी कि ये हमारे हिंदू धर्म में आता है। समझिएगा, यानी कि जो आप देख पा रहे हैं जो दर्शन है ये किस में आता है? तो ये आता है आपका हिंदू धर्म में। और हिंदू धर्म में, हिंदू धर्म को समझने के लिए टोटल छह दर्शन है। टोटल कितने दर्शन हैं? छह दर्शन हैं, जिनको हम लोग कहते हैं षड दर्शन। जैसे योग दर्शन, सांख्य दर्शन, वैशेषिक दर्शन, न्याय दर्शन, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा, और उनके अपने अपने क्या हैं, प्रवर्तक हैं। यानी कि प्रथम गुरु अगर आलार कलाम हुए गौतम बुद्ध के, यानी कि गौतम बुद्ध को सांख्य दर्शन के बारे में उनके गुरु ने बताया होगा। जो भी बात आप गौतम बुद्ध के मुंह से सुनते हैं, है ना, सर्वत्र दुखम व्यापम सब्बम दुखम व्यापम, है ना, इस प्रकार से जो स्टेटमेंट सुनते हैं कि संसार दुखों से भरा हुआ है, ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं आपके हिंदू धर्म से मैच करता मिलेगा, है ना, आपके उपनिषद से मैच करता मिलेगा। ठीक है, तो उपनिषदों की बहुत सारी बातें बुद्धिज्म में देखने को मिलेंगी। हमारे यहाँ पर टोटल 108 उपनिषद मौजूद हैं। उन 108 में वर्तमान में सिर्फ 12 ही उपलब्ध हैं। ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक, तैत्तिरीय, मैत्रेय, छंदोग, जाबालो, श्वेताश्वतर, इस प्रकार से टोटल 12 उपनिषद मौजूद हैं। तो मैं आपको धीमे धीमे इस पर चर्चा करूंगा और आपको बिल्कुल विद्वान बना दूंगा। आप कहीं पर भी खड़े हो जाएंगे तो आप हर जगह खड़े होकर ये सोचेंगे कि कोई भी चर्चा हो मैं दो शब्द तो बोल ही पाऊंगा, और ऐसे दो शब्द जिनका आंसर किसी के पास नहीं होगा। क्लियर है? मैं आपको उस कॉन्फिडेंस पर लाकर खड़ा कर दूंगा। आगे बढ़ते हैं। तो ये बात आपको आई थिंक समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध ने कहा सर्वत्र दुखम व्यापम, संसार दुखों से भरा है, इसलिए उन्होंने, गौतम बुद्ध ने चार यूनिवर्सल ट्रुथ बताए थे, यानी चार आर्य सत्य बताए थे। पहला पहला सत्य ये है, यदि आप दुनिया में आए हो तो आपको क्या मिलेगा? दुख मिलेगा। जन्म भी दुख है, मृत्यु भी दुख है, अप्रिय मिलन भी दुख है, इच्छित वस्तु का प्राप्त ना होना भी दुख है। ये उन्हीं का स्टेटमेंट बोल रहा हूं जो वो सबको बोलते थे। मेरे मुंह से वही शब्द निकल रहे हैं जो गौतम बुद्ध के मुंह से निकलते थे। ठीक है, तो अगर आप संसार में आए हैं तो आपको दुख होगा, यानी जन्म भी दुख है, मृत्यु भी दुख है, आपकी इच्छित वस्तु जो आपकी इच्छा है प्राप्त करने की वो नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं तो भी दुख होगा, है ना। अप्रिय मिलन, आप जिससे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, यदि वो आपको नहीं मिला कि और मिल गया तो वो भी आपको कहीं ना कहीं दुख पहुंचाएगा। लेकिन एक बात समझिएगा, यदि दुख है तो दुख का कारण भी होगा, और दुख का कारण है तो दुख का निवारण भी होगा। अगर निवारण है, यदि उसको पहले से ही अपना लिया जाए तो दुख हमको कभी होगा नहीं। तो वो कितने रास्ते हैं जो हमको कभी दुख नहीं देंगे, यानी दुखों से दूर रखेंगे। ये चार आर्य सत्य हैं। दुख है तो दुख का कारण है, दुख है तो दुख का कारण है, कारण है तो निवारण है। निवारण के कितने रास्ते हैं? तो निवारण के आठ रास्ते हैं, जिनको हम लोग कहते हैं आष्टांगिक मार्ग, जिनको हम लोग कहते हैं आष्टांगिक मार्ग, एट फोल्ड पाथ, है ना। इन आष्टांगिक मार्गों को हम लोग बौद्ध भिक्षुओं का कल्याण मित्र कहते हैं। याद रखिएगा, क्वेश्चन बनता है पेपर में कि बौद्ध भिक्षुओं का कल्याण मित्र किसे कहा जाता है? तो बौद्ध भिक्षुओं का कल्याण मित्र कहा जाता है एट फोल्ड पाथ, यानी कि आष्टांगिक मार्ग को। इतनी बात समझ में आई। दुख समुदाय, दुख का कारण क्या है? दुख का एक मूल कारण है जो है अविद्या। क्या है भाई? अविद्या। यदि आपको ज्ञान नहीं होगा तो आपको दुख पूरे जीवन भर मिलेगा, है ना। आप बहुत सारी इच्छाएं रखेंगे, इच्छाएं पूरी नहीं होंगी, आपको दुख होगा। तो ये फोर यूनिवर्सल ट्रूथ है और इसको दूर करने के अष्टांगिक मार्ग हैं। आपके मेंस के पेपर बन जाता है, सीधे सीधे लिख देगा अष्टांगिक मार्ग एट फोल्ड पाथ के बारे में बताइए, मेंस के पेपर लिखने को आएगा, जबकि प्री के पेपर, वन डे लेवल के पेपर यहीं पर आकर सिमट जाते हैं। I wish यहाँ तक आपको बात समझ में आई। तो ये चार आर्य सत्य समझ में आ गया। अब मैं आपको एक बहुत बेहतरीन बात बताने जा रहा हूँ, आराम समझिएगा। यदि आप बौद्ध धर्म अपनाते हैं, यदि आप बौद्ध धर्म अपनाते हैं तो आपके मठ जाते हैं, मठ आप गए, उन्होंने कहा कि आपको बौद्ध धर्म अपनाना, आपने कहा हाँ, तो आपका वो मुंडन कर देंगे, बाल निकाल देंगे, आपका दूध से और एक बार हल्दी से अभिषेक करेंगे। इसका भी रीज़न है, बताया जाएगा, है ना, लेकिन धीमे धीमे, है ना, धीमे धीमे बताया जाएगा, आज तो शुरुआत है। तो इसके बाद आपसे कहेंगे वो शपथ ले लो, तो आप शपथ लेते हैं, बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि। ये शपथ होती है, इसी को कहते हैं बौद्ध धर्म के त्रिरत्न, यानी थ्री जेवल्स। तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या है? तो आपका आंसर आएगा बुद्धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि और धर्मम शरणम गच्छामि। धर्म पाली भाषा में धर्म धम्म हो जाता है, कर्म कम्म हो जाता है। इतनी बात समझ में आई, है ना। तो जैसे अशोक ने धम्म की घोषणा की थी, एक्चुअली धम्म का मतलब होता है धर्म। तो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या है? बुद्ध, संघ और धम्म। इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अच्छा, एक और बात, कॉन्सेप्चुअल बात करते हैं। एक होता है विहार, एक होता है मठ, एक होता है चैत्य और एक होता है स्तूप। एक होता है विहार, एक होता है मठ, एक चैत्य और एक स्तूप। आपको पता है इनके बारे में क्या क्या है, क्या डिफरेंस पता है? नहीं पता, आराम समझिए, हम है, कोई दिक्कत नहीं, समझिएंगे।
कि चाहे बुद्धिज़्म की बात करें चाहे जैनिज़्म की बात करें, तो हर कोई व्यक्ति अपने धर्म का प्रचार करता है। तो बुद्धिज़्म जैनिज़्म के जो लोग होते हैं वो नौ महीने तक धर्म का प्रचार करते हैं, लेकिन वर्षा ऋतु में तीन महीने ये धर्म का प्रचार नहीं करते। धर्म का प्रचार नहीं करते। वर्षा ऋतु में बहुत सारे छोटे छोटे कीड़े आ जाते हैं, यदि उन पर पार पड़ेगा उनकी मृत्यु हो जाएगी, तो जितना पुण्य नहीं कमाना उतना तो पाप कमा लिया जाएगा। तो वो तीन महीने एक ही स्थान पर निवास करते हैं, कहीं जाते नहीं हैं और अगल बगल के गांव वालों को बौद्ध धर्म की शिक्षा प्रदान करते हैं। तो वर्षा ऋतु के दौरान कोई व्यक्ति यहाँ रुक गया अपना छोटा सा घर बना के, कोई यहाँ रुक गया, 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 यहाँ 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 रुक गया। क्लियर है? तो अब तीन महीने के लिए जो घर बनाए गए हैं इन्हीं को हम लोग कहते हैं विहार, यानी कि बौद्ध भिक्षुओं का आवास। बौद्ध भिक्षुओं का आवास। अभी मैं आपको बताता हूं, एक होता है भिक्षु और एक होता है उपासक, है ना। भिक्षु क्या होते हैं, उपासक क्या होते हैं। एक होता है भिक्षु, एक होता है श्रावक। तो उपासक उपासिका क्या होते हैं, श्रावक श्राविका क्या होते हैं, समझिएगा अभी मैं बताता हूं। तो ये क्या हो गया, ये विहार हो गए। आगे चलकर जहां पर विहारों का बहुत ज्यादा समूह पाया गया तो उन सभी को मिला दिया गया। उन सभी को क्या कर दिया गया, उन सभी को मिला दिया गया। क्लियर है? तो हमको एक क्षेत्रफल प्राप्त हो गया। हमको क्या प्राप्त हो गया, ये ये एक क्षेत्रफल प्राप्त हो गया। क्लियर है? जो क्षेत्रफल प्राप्त हुआ है विहार से घिरा, इसी को हमने एक नए राज्य का नाम दे दिया। इस राज्य का नाम है बिहार। तो बिहार राज्य की स्थापना कैसे हुई ये आपको समझ में आ गया। Bihar word we got from Vihar. समझ में आया, मजा आई। आगे जिस प्रकार से बौद्ध शिक्षा केंद्र है ना कहलाता है मठ, जैसे मदरसा इस्लाम धर्म में कहलाता है, है ना, तो बौद्ध शिक्षा केंद्र, बौद्ध शिक्षा केंद्र, तो बौद्ध शिक्षा केंद्र कहलाता है आपका मठ। जब गौतम बुद्ध मर गए तो गौतम बुद्ध की जब मृत्यु हुई तो आठ राजा थे, वो कहते हैं इनका शरीर हमको चाहिए, इनका शरीर हमको चाहिए। आठ राजा थे, शरीर एक था, क्या किया जाए, आठ टुकड़े कर दिए गए गौतम बुद्ध के। कुछ लोगों ने उसको जला दिया, कुछ लोगों ने उसको नहीं जलाया। तो उन आठ टुकड़ों के जैसे लाल कपड़े में बांध कर रख दिया गया। इस प्रकार से सोने का गुंबदाकार बर्तन चढ़ा दिया गया, फिर एक गुंबदकार बिल्डिंग बना दी गई, ठीक है, इस प्रकार से, और एक गैलरी बना दी गई। तो जो गैलरी है जहाँ पर लोग खड़े होकर पूजा करते हैं, यानी जो बौद्ध पूजा स्थल है, जो बौद्ध पूजा स्थल है, जो बौद्ध पूजा स्थल है उसको कहते हैं चैत्य। लेकिन जो स्तूप है, यानी कि जो गुंबद है, उसको कहते हैं स्तूप। यानी कि जो गुंबद है, गुंबद, इसको कहते टॉम, उसे कहते हैं हम लोग स्तूप। अमरावती का स्तूप, धामेक का स्तूप, बोरोबुदुर का स्तूप, चौखंडे का स्तूप, है ना। तो इस प्रकार से आपने बहुत सांची का स्तूप, भरूच का स्तूप, है ना। तो चौरासी हजार स्तूप है कम से कम, चौरासी हजार से ज़्यादा, चौरासी हजार स्तूप तो कहते हैं अशोक नहीं बनवा दिए थे, है ना। तो स्तूप आगे हम लोग जब कल्चर पढ़ रहे होंगे तो और डिस्क्राइब करा जाएगा और अच्छे समझाया जाएगा, है ना। और उसकी शिला कैसे बनती है, कैसे क्या पाषाण वेदिका क्या होती है, इस प्रकार से बात की जाएगी। चैत्य हमने सुना होगा, महाराष्ट्र की प्रमुख चैत्य हैं, कान्हेरी चैत्य, कार्ले की चैत्य, क्लियर है, है ना। मठ, तबो मठ, तवांग मठ, नामग्याल मठ, इस प्रकार से आपके पेपर में आता है कि कौन सा मठ कहाँ पर स्थित है। विहार हो गया, है ना, जिसको हम लोग बौद्ध भिक्षु का आवास कहते हैं। इस प्रकार से क्वेश्चन आपके बहुत बनते हैं, बहुत पेपर बनते हैं। हम आपको कॉन्सेप्ट बता दिया, फिर आपका फैक्ट आ जाता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर स्थित है। अच्छा, गौतम बुद्ध के जीवन की अगर हम लोग बात करें तो गौतम बुद्ध के जीवन की घटना पेपर में आपके बहुत पूछी जाती है। गौतम बुद्ध के जीवन की घटना आपके पेपर में बहुत पूछी जाती है। कहते हैं गौतम बुद्ध ने जब पहला ज्ञान दिया था तो उसको क्या कहते हैं, है ना। तो आज मैं आपको गौतम बुद्ध के जीवन की घटना और उनके प्रतीक बता देता हूं जो हर किताब में आपको पूरे नहीं मिलते, समझिएगा। जैसे सबसे पहले आपको प्रतीक बताता हूं मैं हाथी। जब गौतम बुद्ध, महामाया ने सपना देखा कि एक हाथी का बच्चा उनके गर्भ में प्रवेश कर गया है, उनको सपना आया था। तब गौतम बुद्ध, तब सिद्धार्थ पेट में आए थे, है ना, तब उन्होंने सपना बताया था। इसलिए हाथी जो होता है वो गर्भ में आने का प्रतीक है। महामाया के गर्भ में आने का प्रतीक माना गया है हाथी। जो कमल है वो है जन्म का प्रतीक। जो कमल है वो है जन्म का प्रतीक। सांड, जिसको वृषभ कहते हो, सांड, ये है यौवन का प्रतीक। यौवन मतलब जवानी। आपके घर में भी कहा जाता होगा, है ना, लड़कों को कहा जाता है दिन भर सांड ऐसा घूमता रहता है, मतलब जवान हो गया है वो, कहने का ये मतलब है, है ना। सांड मतलब वृषभ यानी कि यौवन अवस्था आ चुकी है। सिंह यानी कि शेर, जो शेर है ये समृद्धि और विकास का प्रतीक है। समृद्धि और विकास का प्रतीक माना जाता है गौतम बुद्ध के जीवन में। अगला घोड़ा, गौतम बुद्ध के घोड़े का नाम था, क्या नाम था? कंथक। और सारथी का नाम क्या था? चन्ना, है ना। तो घोड़ा गृह त्याग का प्रतीक है। घोड़ा क्या है? गृह त्याग का प्रतीक है। 29वें वर्ष गौतम बुद्ध ने घर त्याग दिया था और घर त्यागने की घटना कहलाती है महाभिनिष्क्रमण। घर त्यागने की घटना कहलाती है महाभिनिष्क्रमण। क्लियर है बेटा? आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं बोधि वृक्ष। बोधि वृक्ष मतलब पीपल का पेड़, जहां जिसके नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बोधि वृक्ष किसका प्रतीक है? ज्ञान का प्रतीक है। और ज्ञान प्राप्ति की घटना कहलाती है संबोधि। ज्ञान प्राप्ति घटना कहलाती है संबोधि। फिर आता है चक्र। जो चक्र है ये प्रथम उपदेश है। प्रथम उपदेश का जो प्रतीक है वो है चक्र, और ये घटना कहलाती है धर्म चक्र प्रवर्तन।
ये घटना कहलाती है धर्म चक्र प्रवर्तन। क्लियर है? अगला देखते हैं भाई। अगला है आपका पदचिन्ह। जब आप कभी किसी मंदिर अंदर जाते होगे तो आप खड़ाऊ रखे रहती है, खड़ाऊ एक चप्पल रखी रहती है, वही पदचिन्ह है। पदचिन्ह जो होता है इसका मतलब होता है इच्छा का त्याग। समझिएगा, जब आप मंदिर जाते हैं तो जो खड़ाऊ रखी रहती है वो आपको बताती है कि मंदिर में प्रवेश करने से पहले अपनी इच्छाओं का त्याग कर दीजिए। लेकिन व्यक्ति इच्छा ही लेकर तो मंदिर जा रहा है, उसको ये नहीं समझ में आता है कि इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, उसको कुछ नहीं समझ में आना है, ठीक है ना। तो इस इस घटना को कहते हैं निर्वाण, इच्छा का त्याग को। और निर्वाण के साथ जो मृत्यु हो गई है, है ना, इच्छाओं के त्याग के साथ जो मृत्यु हो गई है, मृत्यु का प्रतीक है स्तूप, और इसे कहते हैं महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण। तो महापरिनिर्वाण, निर्वाण, धर्म चक्र प्रवर्तन, संबोधि, महाभिनिष्क्रमण, ये घटना है। और बाकी ये सब क्या है भैया? ये सब आपके प्रतीक चिन्ह हैं। आपको एक जगह ये सब सारी चीजें नहीं मिलेंगी, है ना। तो आपको अब कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप यहीं से बैठकर आईएएस निकालेंगे, पीसीएस निकालेंगे, समीक्षाधिकारी निकालेंगे, है ना, भौकाल से जीवन जिएंगे। I wish ये बात आपको सारी समझ में आई, है ना। तो हम लोगों ने आज क्या क्या देखा? हम लोगों ने त्रिरत्न देखा, हम लोगों ने चार आर्य सत्य देखे, विहार, मठ, चैत्य, स्तूप के बारे में समझा, गौतम बुद्ध की, गौतम बुद्ध नाम कैसे पड़ा, गौतम बुद्ध को अगर भगवान माना जाता है तो भगवान के अवतार भी माने जाते हैं, है ना। तो गौतम बुद्ध के अन्य नाम भी माने जाते हैं। गौतम बुद्ध के अन्य बहुत सारे नाम बताए गए हैं, जैसे कि अवलोकितेश्वर, अवलोकितेश्वर, बोधिसत्व, बोधिसत्व, पद्मपाणि, पद्मपाणि, मंजूश्री, मंजूश्री, अमिताभ, अमिताभ, ठीक है, मैत्रेय, मैत्रेय, शाक्यमुनि, शाक्यमुनि, है ना। शाक्यमुनि मतलब होता है सुप्रीम डिक्टेटर, मतलब कि सर्वशक्तिमान। तथागत, तथागत का मतलब होता है सत्य बोलने वाला, सत्य है ज्ञान जिसका, उसका मतलब होता है तथागत। तो ये सब नाम किसके हैं? गौतम बुद्ध के ही नाम है। जैसे कि हम लोग हिंदू धर्म में स्वर्ग का देवता इंद्र भगवान को मानते हैं, वैसे बुद्धिज्म में स्वर्ग का देवता अमिताभ को माना जाता है। जैसे हम लोग कहते नहीं है कि विष्णु जी का अवतार होगा भविष्य में कल्कि के रूप में, उसी प्रकार से भविष्य का जो बुद्धा है वो मैत्रेय को माना जाता है। भविष्य का बुद्धा किसको माना जाता है भैया? मैत्रेय को माना जाता है। समझ में आ रहा? मजा आ रही है? तो इस प्रकार से हम आपको बताएंगे और बहुत ही मजा आने वाली है। इतनी बात क्लियर है? अच्छा, बौद्ध धर्म, गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई, तो गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई तो राजाओं ने जिन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया था, ग्रंथों को संकलन किया, ग्रंथों को संकलित किया, और कुछ लोग गौतम बुद्ध को ईश्वर मानते थे तो कुछ लोग गौतम बुद्ध को सामान्य मनुष्य मानते थे, है ना। तो इस प्रकार बहस हुई और बौद्ध धर्म का विभाजन शुरू हो गया। स्थविर, महासंगिक, हीनयान, महायान, महाचक्रायान, कालचक्रायान, इस प्रकार से वज्रयान। तो बहुत सारे आपको बौद्ध धर्म के विभाजन भी पढ़ने पड़ेंगे, बौद्ध धर्म की संगीतियाँ पढ़नी पड़ेंगी। चार संगीतियाँ इंपॉर्टेंट है, पांचवी संगीति हर्षवर्धन ने कराई थी कि नहीं कराई थी इस पर डाउट है, लेकिन पेपर में आया था, ये पीसीएस के पेपर में, यूपीपीसीएस के पेपर में। देखो भाई, यूपीपीसीएस का जो पेपर बनता है वो इस प्रकार बना देते हैं कि कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो किसी ने नहीं सुने होते हैं। जैसे कि 2015 का मैं क्वेश्चन बताता हूँ, उसमें पूछा गया था कि बाल गंगाधर तिलक की जब मृत्यु हुई थी तो उनकी अर्थी को कंधा देने वाला एकमात्र मुसलमान कौन था। तो भैया इतना डीपली यदि हम लोग पढ़ेंगे, आप बाल गंगाधर तिलक की केसरी पत्रिका, मराठा पत्रिका, ये सब पढ़ेंगे तो भी आपको ये सब नहीं मिलेगा। तो किसी ना किसी राइटर ने लिखा होगा। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो कोई नहीं कर पाता। यदि आपने इतनी तैयारी करने के बाद, इतना डीप पढ़ने के बाद आप जिस क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे हैं, समझ जाइएगा 99% लोग उस क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पा रहे होंगे, यानी वो क्वेश्चन मेरिट से बाहर है। यानी कि वो क्वेश्चन मत छोड़िएगा जो सबको आता है लेकिन आपको नहीं आता, नॉर्मल क्वेश्चन याद रखिएगा, ठीक है। तो I wish यहाँ तक आपको बात समझ में आई, मजा आई, मजा भी आई होगी। तो हमने आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई कि बौद्ध धर्म का संस्थापक कौन है, गौतम बुद्ध है। गौतम बुद्ध को हम लोग क्या कहते हैं, लाइट ऑफ एशिया कहते हैं। इनको हम लोग लाइट ऑफ एशिया के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। एशिया का ज्योतिपुंज किसको, गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध के नाम कैसे थे, गौतम बुद्ध का जन्म कैसे हुआ, गौतम बुद्ध राजा बनेंगे भविष्य राजा बनेंगे कि सन्यासी बनेंगे, ये भविष्यवाणी कालदेव कौंडिन्य ने की थी। अभी बहुत सारी बातें गौतम बुद्ध के बारे में और बौद्ध धर्म के बारे में जाननी है, ठीक है। यदि इतने नेपाल, चाइना, श्रीलंका, यदि ये सब भूटान, यदि ये सब बौद्ध धर्म को मान रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो उन्होंने अनोखा देखा होगा जो आपको पता होना चाहिए कि क्या अनोखा है, है ना। तभी अगर अनोखी चीज़ हम लोग पता चलती है तो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट बढ़ता है जानने में कि अच्छा ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ है, इस प्रकार से, है ना। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। कुछ क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूँ जल्दी से, है ना। और एक और बात, अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को वो सब्सक्राइब कर लेंगे, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो unacademy को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और जब भी क्लास हो आपको शेड्यूल पता चल जाए और आप अपना इंटरनेट कम से कम बचा कर रखें कुछ ज्ञान प्राप्ति के लिए, है ना। आगे बढ़ते हैं तो कुछ क्वेश्चन पर चर्चा कर लेते हैं जल्दी से फटाफट। जैसे लिखा हुआ है, गौतम बुद्ध किस क्षत्रिय परिवार से, यानी जाति इनकी क्षत्रिय थी, तो जद्रवंश में बताया नहीं, यदुवंशी बताया नहीं, कुरु बताया नहीं, शाक्य इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा आर्य सत्य नहीं बोला था? दुनिया पीड़ा से भरी है, सही है, दुनिया दुखों से भरी है। दुखों का कारण क्या है? अविद्या, यानी कि अविद्या हो सकती है, इच्छा हो सकती है। तो ये तो बोला था, ये भी बोला था, इच्छा से हम मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, ये नहीं बोला था, ये बोला था, यानी तीसरा गलत हो जाएगा। पहली बौद्ध परिषद कहाँ पर हुई थी? चार संगीतियाँ थी। मैं आपको ये एक सूत्र बताऊंगा, उसमें आपको सब याद हो जाएगा। रवा पका अका अका मासा मोव, ये तीन सूत्र हैं जो आपको ये बौद्ध संगीतियों के स्थान, बौद्ध संगीति किन किन शासकों ने करवाई थी और उस समय अध्यक्ष कौन कौन था, ये काम खत्म। बौद्ध संगीतियां याद हो गई। एक बार सुन लीजिएगा। राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कश्मीर, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, महाकश्यप, साबक मीर, मोगालीपुत्र तिश, वसुमित्र। काम खत्म। तो प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर हुई थी? रा, राजगृह यानी राजगीर। हो गया। लो, प्रथम बौद्ध परिषद की अध्यक्षता किसने की थी? अध्यक्षता मां महाकश्यप, महाकश्यप। अगला, अशोक के संरक्षण में पाटलिपुत्र में आयोजित तीसरी बौद्ध परिषद कहाँ पर हुई थी? ये तीसरी बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई थी और अध्यक्षता किसने की थी? जरा देखते हैं सूत्र क्या था हमारा। तीसरी संगीति पास से पाटलिपुत्र बिल्कुल सही था। अध्यक्षता किसने की थी? मो, मो से मतलब मोगालीपुत्र तिष्य। अगला लो, हो गए, यानी पांच क्वेश्चन हमने आपको लगाए थे और पांचों क्वेश्चन आपने फटाफट आंसर दे दिए। तो ये तो शुरुआत है, बने रहिए हमारे साथ और आपको बहुत बेहतरीन चीज़ें मिलेगी और आपके भविष्य को उज्जवल करने की गारंटी अब हमारे पास है। और विश्वास मानिए कि यदि गुरु का पद माता पिता से ऊपर होता है तो उसको वो प्रूफ करके भी दिखाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का साथ जुड़ने के लिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। Thank you.